नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको लिए जा रहा हूँ राधा रमन टेंपल Varindavan. Varindavan में के प्रमुख मंदिरों में से एक मंदिर जो है राधा रमन मंदिर है। और ये मैं आपको राधा रमन जो टेंपल है उसके बाहर से दर्शन करा रहा हूँ। ये देखिए, सुबह का अर्ली मॉर्निंग का टाइम है, अभी मंदिर ओपन नहीं हुए थे। वैसे मैक्सिमम जो मंदिर है वो सिक्स ओ क्लॉक के आसपास ओपन हो जाते हैं। ये देखिए राधा रमन टेंपल का जो कॉम्प्लेक्स है, जो भवन है, वहाँ का आप दृश्य देख रहे हैं। ये देखिए अभी जो राधा रमन जी हैं उनका श्रृंगार हो रहा है, उनको उठाया जा रहा है, तो इस वजह से अभी ओपन नहीं। तो राधा रमन जी का जो इतिहास है वो ये कहता है कि यहाँ से गोपाल भट्ट स्वामी जी जब नेपाल गए और गंडकी रिवर में स्नान किया, वहाँ पे उनको वहाँ से बारह शालिग्राम उनको मिले, तो वो बारह शालिग्राम लेकर Varindavan आ गए। और कहते हैं कि किसी व्यापारी ने उनको पोशाक एक उपहार स्वरूप दी कि, और जबकि जो उनके उनके पास जो शालिग्राम थे वे एक पाषाण रूप में थे, एक राउंड शेप में थे, लेकिन उनको ये हुआ कि ये मैं इन ड्रेस का क्या करूँगा। लेकिन जैसे वो सुबह उठे तो बारह शालिग्राम में से एक शालिग्राम ने जो राधा रमन जी का जैसे आपने शुरुआत में वीडियो देखी उस तरह का जो रूप है वो धारण कर लिया। तो तभी से बहुत ही प्रेम से और बहुत ही श्रद्धा से कई सालों से, कई दशकों से यहाँ पे राधा रमन जी के विग्रह की आरती उतारी जाती है, उनके, उनकी सेवा की जाती है और दूर दूर से दर, जो भक्तगण हैं राधा रमन जी के दर्शन करने आते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, अभी इंतज़ार हो रहा है कि कब अभी उनका श्रृंगार किया जा रहा था जब हम पहुँचे, और उनको तैयार किया जा रहा था और उनको उठाया जा रहा था जब हम वहाँ पहुँचे, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। तो जब ये देखिए, जब हमने दर्शन किए तो इस तरह से ये देखिए राधा रमन जी का जो विग्रह है बहुत ही और बहुत ही छोटे रूप में देखिए उनकी आरती की जा, जा रही थी। ये देखिए अगर आप देख पा रहे हैं, ये देखिए बहुत ही छोटे रूप में जो कि शालिग्राम से कहते हैं प्रकट हुए गोपाल भट्ट स्वामी जी ने, तो के द्वारा यहाँ पे उनको स्थापित किया गया था। आज भी उन बारह शालिग्राम की पूजा की जाती है और बहुत ही दूर दूर से जो कृष्ण प्रेमी हैं वो यहाँ पे राधा रमन जी के दर्शन करने आते हैं। ये आप भी कीजिए। ये देखिए आरती होती हुई। तो दोस्तों ये जो मैंने संक्षिप्त इतिहास इसका बताने, राधा रमन मंदिर का बताने की आपको कोशिश की है, I hope आपको पसंद आया है। मिलते हैं अगली वीडियो में। राधे राधे।